काले धन के खिलाफ प्रधानमंत्री Narendra Modi की एक और बड़ी जीत। स्विस बैंकों में जमा काले धन की भारत को जल्द मिलेगी जानकारी। swiss संसद से जल्द पास होगा ऑटोमेटिक एक्सचेंज से जुड़ा बिल। Switzerland भारत को मुहैया करवाएगा स्विस बैंकों में काला धन रखने वालों के नाम। Switzerland की राष्ट्रपति Doris Leuthard के तीन दिनों के दौरे की सबसे अहम कामयाबी यही है कि उनका देश अब काले धन पर भारत की मदद को तैयार हो गया है। डोरिस ने खुद ये उम्मीद जताई है कि इसी साल के अंत तक भारत और Switzerland के बीच सूचनाओं के ऑटोमेटिक एक्सचेंज से जुड़ा बिल उनकी संसद में पास हो जाएगा और दो हज़ार उन्नीस से सूचनाओं के आदान प्रदान का दौर भी शुरू हो जाएगा।
Switzerland accepted the automatic exchange of information, adopted all uh, international rules. Uh, we have probably t- today one of the strongest laws on money laundering. Would be happy if other countries would follow Switzerland. And therefore I'm uh, uh, pleased that we have now also uh, uh, the Indian approach or the expansion of the automatic exchange of, of, of information in Parliament, and we hope that end of this year this will pass so that we can be operational uh, uh, by twenty nineteen, that the first uh, uh, exchanges can take place.
देश के भीतर तो PM Modi की काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग जारी है, लेकिन दूसरे देशों के साथ पुराने समझौतों और उनके नियमों की वजह से उनके हाथ बंधे हुए थे। संभावित आंकड़ों के मुताबिक भारत से विदेशों में गए काले धन का सबसे बड़ा हिस्सा स्विस बैंकों में ही जमा है।
पिछले साल हमने टैक्स से जुड़ी जानकारी के ऑटोमेटिक एक्सचेंज के लिए एक संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। इसके अंतर्गत Switzerland में आंतरिक प्रक्रिया पूरी होने पर इंफॉर्मेशन हमारे साथ ऑटोमेटिक बेसिस पर साझी की जाएगी।
Switzerland से जैसे ही ये जानकारियां मिलने लगेंगी, बीती सरकारों के दौरान काले कारनामे करने वालों के नाम सामने आने लगेंगे और फिर शुरू होगा काले धन के खिलाफ PM Modi की जंग का पार्ट टू। न केवल इससे भारी मात्रा में Switzerland पहुंचा ये पैसा भारत लौटने का रास्ता साफ हो जाएगा, बल्कि गुनहगारों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी होगी।